डीआरडीओ ने जूनियर रिसर्च फेलोशिप का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन अनाउंस कर दिया है और यहाँ पे 31,000 तक वो सैलरी प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर आपने बी बी टेक किया है या फिर एम एम टेक किया है या फिर आपने एम एस सी किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सैलरी की बात करें तो जैसे मैंने पहले ही बताया कि 31,000 तक आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है, प्लस इसके अलावा भी आपको एच आर ए मिलने वाला है और यहाँ पे जो फाइनल सिलेक्शन है वो इंटरव्यू के बेसिस पे किया जाने वाला है। तो क्या है इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या होगा इसका सिलेक्शन प्रोसेस और आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना ताकि जो भी एलिजिबल है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। लिंक्डइन एक one of the best platform है जिससे आपको बहुत बड़े जॉब मिलते हैं। लिंक्डइन प्रोफाइल से आप डायरेक्टली जॉब में अप्लाई कर सकते हो। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है जैसे मैकेनिकल के स्टूडेंट्स, इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट लिंक्डइन प्रोफाइल पे ज़्यादा फोकस नहीं करते, पर लिंक्डइन प्रोफाइल से आपको बहुत बड़े जॉब मिल सकता है। बहुत सारी गवर्नमेंट कंपनियां प्लस प्राइवेट कंपनियां जो फ्रेशर्स को रिक्रूटमेंट करती है वो लिंक्डइन का सपोर्ट लेती है, तो लिंक्डइन से वहाँ पे रिक्रूटमेंट की जाती है। तो अभी तक आपको पता नहीं है कि ये लिंक्डइन प्रोफाइल कैसे बनाना है या फिर आपने अभी तक अपना लिंक्डइन प्रोफाइल बनाया नहीं है तो अनअकैडमी आपको हेल्प करने वाली है। तो इसी रिगार्डिंग अनअकैडमी आपके लिए एक वर्कशॉप लेके आ रहे हैं जो होने वाला है how to create a good LinkedIn profile. तो लिंक्डइन प्रोफाइल कैसे बनानी है mechanical, electrical and electronic students के लिए। तो यहाँ पे बहुत सारे mechanical, electrical and electronic students ये पार्ट स्किप कर देते हैं और उनको बहुत बढ़िया जॉब नहीं मिल पाता। तो ये जो वर्कशॉप है वो फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है। आपको यहाँ पे गाइड किया जाएगा कि लिंक्डइन प्रोफाइल में क्या क्या चीज़ें मेंशन करनी है, जैसे आपका एजुकेशन, कौन से स्किल सेट आपके पास है जो आपको मेंशन करने चाहिए जिससे आपको बहुत बढ़िया जॉब मिल सकता है। और ये जो वर्कशॉप है वो ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को होने वाला है दोपहर के दो बजे। तो यहाँ पे आपको गाइड किया जाएगा कि कैसे लिंक्डइन प्रोफाइल बनाना है और आपको बताएंगे कि लिंक्डइन प्रोफाइल में क्या क्या चीज़ें ऐड करनी है। तो यहाँ पे आपके लिए एक सैंपल लिंक्डइन प्रोफाइल यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा रहेगा, उसी तरह से आपको लिंक्डइन प्रोफाइल बनाना सिखाया जाएगा और आप इसका बहुत बढ़िया फ़ायदा उठा सकते हो। तो वैसे तो ये वर्कशॉप होता है टू थाउजेंड रुपीज़ का, बट यहाँ पे आपको Unacademy free of cost provide कर रही है जिसका आप फ़ायदा उठा सकते हो। तो इस वर्कशॉप में एनरोलमेंट करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। और अभी आपके मन में एक डाउट आ रहा रहेगा कि लिंक्डइन प्रोफाइल तो हम बना लेंगे सर, यहाँ पे वर्कशॉप से ज्वाइन करके मैं सीख लेंगे सर, बट हमारे पास स्किल सेट ही नहीं है तो हम उसमें क्या क्या चीज़ें ऐड करेंगे। एजुकेशन बैकग्राउंड पे तो हमें बहुत सारी कंपनियाँ रिजेक्ट कर लेती है, बट हमारे पास स्किल सेट होना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ही हम बहुत बढ़िया लिंक्डइन प्रोफाइल बना सकते हैं। तो अनअकैडमी ने इसका भी सोल्यूशन ढूंढ लिया है। अगर आप मैकेनिकल ब्रांच से हो तो यहाँ पे अनअकैडमी आपके लिए लेके आ रही है मास्टर्स ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग, जिसमें एनरोलमेंट करके आपको ट्वेल्व प्रोजेक्ट सिखाए जाएंगे जो आप अपने लिंक्डइन प्रोफाइल में ऐड कर सकते हो। तीन मंथ का इंटर्नशिप भी वो प्रोवाइड करने वाले हैं जो आप लिंक्डइन प्रोफाइल में आराम से ऐड कर सकते हो एज ए एक्सपीरियंस। प्लस यहाँ पे डिफरेंट ट्वेल्व सर्टिफिकेट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, वो भी आप लिंक्डइन प्रोफाइल में ऐड कर सकते हो। मतलब लिंक्डइन प्रोफाइल आपका भरा भरा हो जाएगा। तो इसमें एनरोलमेंट करके आप बहुत सारे स्किल सेट सीख सकते हो। तो मैकेनिकल स्टूडेंट्स के लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन अनअकैडमी लेके आ रही है, उसी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। सेकंड जो चीज़ है वो है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट्स हो तो आपके लिए भी अनअकैडमी सिमिलर प्लान लेके आ रही है, जिसमें आपको भी तीन मंथ का इंटर्नशिप प्रोवाइड करने वाले हैं। पेड इंटर्नशिप रहेगा, मतलब आपको बहुत बढ़िया सीखने में भी मिलेगा और पैसा भी मिलेगा। और यहाँ पे ट्वेंटी लाइव प्रोजेक्ट भी आपको करवाए जाएंगे जो आप अपने लिंक्डइन प्रोफाइल में ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे जो इंडस्ट्री में जो भी स्किल सेट रिक्वायर रहती है, जैसे आपको जो सॉफ्टवेयर इंपॉर्टेंस है वो आपको यहाँ पे सिखाने वाले हैं। तो डेफिनेटली आप इसमें एनरोलमेंट करके बहुत बढ़िया स्किल सेट सीख सकते हो और अपना लिंक्डइन प्रोफाइल को बहुत बढ़िया अट्रैक्टिव बना सकते हो। तो ये सभी चीज़ें आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। जो फ्री वर्कशॉप है उसमें ज़रूर एनरोलमेंट करना, क्योंकि उसमें आपको बहुत बढ़िया गाइड किया जाएगा कि कैसे सभी चीज़ें करनी है। तो अभी बात करते हैं डीआरडीओ ने जो रिक्रूटमेंट notification जारी किया उसके बारे में। तो क्या है notification उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो रिक्रूटमेंट notification की बात की जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी रिक्रूटमेंट notification डाउनलोड कर लिया ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। तो रिक्रूटमेंट notification की बात की जाए तो यहाँ पे जो विशाखापट्टनम लोकेशन के लिए रिक्रूटमेंट होने वाली है और लास्ट डेट की बात करें तो तीन मई तक आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। तो यहाँ पे क्या क्या वैकेंसी है, क्या क्या चीज़ें होने वाली है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे वैकेंसीज की बात करें तो बहुत बढ़िया वैकेंसी यहाँ पे अवेलेबल है, बट पहले बात करते हैं सैलरी की। तो सैलरी की बात की जाए तो स्टाइपेंड जो है वो थर्टी वन थाउजेंड तक आपको मिलने वाला है और यहाँ पे एच आर ए अलग से मिलने वाला है। थर्टी वन थाउजेंड आपका सैलरी रहेगा और एच आर ए आपको अलग से मिलेगा। तो अभी बात करते हैं क्या क्या वैकेंसीज यहाँ पे होने वाली है। यहाँ पे जो टोटल छः वैकेंसी है सभी जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए होने वाली है। अगर आपने मैकेनिकल किया है, इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। मैकेनिकल के लिए यहाँ पे दो वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए एक वैकेंसी, इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन वालों के लिए एक वैकेंसी, कंप्यूटर साइंस वालों के लिए एक वैकेंसी यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आपने बी बी टेक किया है इन ब्रांचेस से, जैसे मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से, इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन से, कंप्यूटर साइंस से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बी बी टेक के साथ साथ आपको यहाँ पे गेट स्कोर भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अगर आपने एम एम टेक किया है इन्हीं ब्रांच से तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, बट एम एम टेक वालों के लिए कोई भी गेट स्कोर की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। अभी लास्ट दो वैकेंसीज की बात करते हैं तो लास्ट दो वैकेंसी जो है वो मैथमेटिक्स और फिजिक्स के लिए होने वाली है। मतलब अगर आपने एमएससी किया है फिजिक्स से या फिर मैथमेटिक्स से तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ये एमएससी स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे है, बट यहाँ पे एमएससी वालों के लिए नेट स्कोर की ज़रूरत होने वाली है। नेट स्कोर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पे जो नेट या फिर गेट स्कोर है वो वैलिड गेट स्कोर होना चाहिए, तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे आपकी डिग्री भी कंप्लीट होनी चाहिए, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे एज लिमिट की बात की जाए तो 28 ईयर्स एज लिमिट होने वाली है, बट अगर आप एससी या फिर ओबीसी कैंडिडेट हो तो आपको रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है गवर्नमेंट रूल के हिसाब से। और यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में बात करने से पहले पहले बात करते हैं इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो यहाँ पे इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन होने वाला है। मतलब सिंपल है कि पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद आपको सिलेक्ट किया जाएगा आपके बी बी टेक के और गेट स्कोर के बेसिस पे, और या फिर अगर आप एम एम टेक वाले हो तो आपका एम एम टेक का स्कोर कंसिडर किया जाएगा, उस पर आपको सिलेक्ट किया जाएगा और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू में आप अच्छा परफॉर्म करते हो तो आपको फाइनल सिलेक्शन इंटरव्यू के बेसिस पे होने वाला है।
और ये सभी चीज़ें यहाँ पे होने वाली है। ओके, तो अभी एप्लीकेशन फॉर्म या फिर अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में बात करते हैं। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे डायरेक्टली एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, आपको ये पूरा फिलअप करना है और पूरा फिलअप करने के बाद आपको ईमेल द्वारा ये एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना है। बट इसके साथ साथ और भी चीज़ें करनी है। यहाँ पे आपको मार्कशीट लगाना है, बर्थ सर्टिफिकेट लगाना है, नेट या फिर गेट्स का स्कोर लगाना है। अगर आप कैटेगरी कैंडिडेट हो तो कैटेगरी का सर्टिफिकेट लगाना है, पासपोर्ट साइज फोटो लगाने हैं, एग्जामिनेशन फ़ी भी आपको यहाँ पे पे करनी है, वो भी आपको पे करनी है। टेन रुपीज़ है, कोई ज़्यादा नहीं है, टेन रुपीज़ आप पे कर सकते हो। और यहाँ पे अकाउंट दिया है, उसमें आपको ये सभी चीज़ें करनी है। तो इस तरह से आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो इस ईमेल आईडी पे सेंड करना है। तो इस तरह से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। और अगर आप सिलेक्टेड होते हो तो आपको विशाखापट्टनम में जाके इंटरव्यू देना पड़ेगा। ये चीज़ ध्यान में रखिए, विशाखापट्टनम में आपका इंटरव्यू होने वाला है। तो I hope आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई रहेंगी। फिर भी आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूँगा। और लिंक्डइन प्रोफाइल बनाना है तो अनअकैडमी का जो वर्कशॉप है उसमें ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, आपको बहुत चीज़ें सीखने मिल जाएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।